नमस्ते this is ThePhysicist. ये एक शॉर्ट वीडियो है ऑफ शूट वीडियो है जो अ, मेरा एक प्रॉब्लम मैं फेस करा था अपने Redmi Note 7 Pro पे स्टोरेज इशू का। तो उसका एक मैंने सोल्यूशन ढूंढ निकाला है तो इसी को शेयर कर करने की कोशिश कर रहा हूँ क्योंकि यूजुअली जब मैंने इसका सोल्यूशन के लिए ट्यूटोरियल वीडियोस वगैरह देख रहा था यूट्यूब पे या फिर गूगल पे सर्च करके ब्लॉग ब्लॉग्स वगैरह में टेक ब्लॉग्स वगैरह में जाके इसका सोल्यूशन ढूँढने की कोशिश की तो मुझे कहीं नहीं मिला। यूजुअली हर जगह वही दिखाया जाता है कि अगर आपका इंटरनल स्टोरेज कम हो रहा है तो आप एप्लीकेशंस डिलीट कीजिए, कैश मेमोरी क्लियर कीजिए और एक बार क्लीनर ऐप चलाइए तो वगैरह वगैरह। मगर मैं ये तो रेगुलरली करता ही रहता हूँ। अगर आप भी ये सब कर रहे हैं और आप अगर एक चीज़ मैं एडिश ऐड करना चाहूँगा कि अगर आप ये सब चीज़ें कर रहे हैं, मतलब कम से कम ऐप रखने की कोशिश कर रहे हैं और रेगुलरली कैश मेमोरी डिलीट कर रहे हैं, क्लीनर ऐप्स वगैरह चलाने की कोशिश करते हैं, स्पेशली Xiaomi devices Redmi या Mi के, जिसमें MiUI 10 या 11 चल रहा है, तो उसके अलावा आपको एक चीज़ और ध्यान रखना चाहिए कि आपके जितने बगैर आप पहले तो आप एस डी कार्ड यूज़ कीजिए एक अच्छा खासा क्लास टेन का, आ, मगर मतलब अपने हिसाब से देखिए कि आपको कितना कैपेसिटी का चाहिए। और दूसरी बात, जितने भी एप्लीकेशंस आप यूज़ कर रहे हैं जो डेटा स्टोर करते हैं आपके मोबाइल पे, स्पेशली कैमरा ऐप्स हो गए या वॉइस रिकॉर्डर वगैरह जो भी है, या व्हाट्सएप, टेलीग्राम वगैरह, फेसबुक तो या यूट्यूब वगैरह, है ना, तो जिस जितने भी आप ऐप्स यूज़ करते हैं तो अगर वो ऐप्स स्टोर कर रहे हैं data specially for your later consumption, तो उसको आप कोशिश कीजिए उनकी सेटिंग में जाके कि वो लोग एस डी कार्ड पे स्टोर करें अपने डेटा को, ठीक है, ताकि आपका आपका इंटरनल मेमोरी बच जाएगा। और कुछ एप्लीकेशन ऐसे हैं व्हाट्सएप, टेलीग्राम वगैरह में, इसमें ऑटोमेटिक मीडिया डाउनलोड को आप ऑफ कर दीजिए, वो आपको ट्यूटोरियल्स बहुत मिल जाएँगे। उससे ये होगा कि जो ही जो भी डेटा आप चाहेंगे वही डाउनलोड होगा। मगर ये बात है कि व्हाट्सएप, टेलीग्राम वगैरह में जो है आप एस डी कार्ड पे स्टोर नहीं कर सकते ऑटोमेटिकली, तो आपको मैनुअली जब भी आप डेटा स्टोर करें तो उसको मैनुअली, जैसे ये फाइल मैनेजर है मी एवरी मी या रेडमी डिवाइसेस में आपको ये मिल जाता है, तो ये फाइल मैनेजर में आप फोल्डर में जाइए, फोल्डर में जाने के बाद जो है आप यहाँ पे व्हाट्सएप फोल्डर है, ये टेलीग्राम फोल्डर है, इसके अंदर जाके जो मीडिया फाइल्स हैं उनको मैनुअली सिलेक्ट करके आप एस डी कार्ड में मूव कर सकते हैं, ठीक है। इससे आपका बच जाएगा इंटरनल स्टोरेज काफ़ी। और बट एक चीज़ और मैं जो जिसके जिस पर्पज़ के लिए मैं वीडियो बना रहा हूँ उसके पीछे कहानी यह है कि मैंने जो अपना मोबाइल को पंद्रह दिन पहले, ये Redmi Note 7 Pro है, sixty four G B internal memory के साथ आ रहा है, फोर जी बी रैम, ठीक है, और इसमें मैं one twenty eight G B का जो है एस डी कार्ड यूज़ कर रहा हूँ सैंडिस्क का। मगर पंद्रह दिन पहले मैंने इसको फैक्ट्री रीसेट किया था, उसके बाद मैंने वापस जितने भी मेरे एप्लीकेशन ज़रूरी थे उनको डाल भी दिया। उसके बाद थर्टी थ्री जी बी के आसपास स्टोरेज बचा हुआ था इंटरनल मेमोरी में, और वो मेरा किसी काम का नहीं था। फिर वो जो थर्टी थ्री जी बी का स्टोरेज बच जाता है ना, तो वो मैं एक्टिवली यूज़ नहीं करने वाला था, क्योंकि मेरा जितना भी रिक्वायरमेंट वो उतने में फुलफिल हो चुका था। तो बाकी सारा स्टोरेज मैं एस डी कार्ड में कर रहा था, और जो भी बाय मतलब इंटरनल मेमोरी कंज्यूम करने वाले एप्लीकेशंस हैं उनका भी मैं मैनुअली जाके हर पाँच छः दिन में या दो तीन दिन में उनको एस डी कार्ड में मूव कर देता था। फिर भी आज सुबह मैंने देखा पंद्रह दिन बाद nine point five five G B storage बचा है इंटरनल मेमोरी का, तो मैं शॉक हो गया, क्योंकि मैं बहुत सारे प्रोसेस फॉलो करता हूँ यूजुअली जो आपको ट्यूटोरियल वीडियोस में मिल जाएंगे कि इंटरनल स्टोरेज को कैसे आप ठीक करें, कैसे बढ़ाएं, ये सब। तो ये सारे टिप्स मैं यूज़ करता था। आज फिर से वही चीज़ ढूंढने की कोशिश की, मैंने सोल्यूशन कहीं नहीं मिला। तो फिर मैं अंदर जाके घुस के एक चीज़ निकाला जो जिसके वजह से वापस मेरा nine point five five G B से वापस thirty two point twenty eight G B आ चुका है। तो ये सोल्यूशन मैं आपको बता रहा हूँ, आपका मतलब हो सकता है इतना ज़्यादा स्टोरेज ना बढ़ाए, डिपेंड करता है आप अपने फाइल्स को कैसे हैंडल करते हैं, बट डेफिनेटली आपका स्टोरेज बढ़ाएगा। और ये चीज़ मैनुअली आप को ही कर, आप मैनुअली करना पड़ेगा, इसके लिए कोई ऑटोमेशन कोई ऐप नहीं है, ठीक है। तो और मैं आपको सिंपली बता देता हूँ कैसे करते हैं। तो सबसे पहले तो आप इसमें जाइए, फाइल मैनेजर खोलिए, इसमें जाइए आप अपना जो फाइल मैनेजर के अंदर इंटरनल स्टोरेज वाले पेज पे जाइए। यहाँ पे MiUI का फोल्डर होगा, MiUI का फोल्डर खोलिए, उसके बाद गैलरी होगा, गैलरी खोलिए, गैलरी के बाद क्लाउड खोलिए। हाँ, एक चीज़ और नोट कीजिए, वापस जाते हैं यहाँ पे, अगर आपको नहीं दिखेगा वो सारा फोल्डर जिसके बारे में बात कर रहा हूँ, इसका मतलब ये कि वो हिडन फोल्डर्स हैं। और हिडन फोल्डर्स को देखने के लिए आपको ये थ्री डॉट जो होते हैं टॉप में, टॉप राइट में, उस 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 पर कीजिए टैप और शो हिडन। अभी मैंने देखिए कि आ, मैंने डोंट शो हिडन फाइल्स कर दिया था। अभी शो हिडन फाइल्स नहीं करूँगा तो मुझे वो फोल्डर शायद दिखेगा नहीं, क्लाउड तक तो वो फोल्डर नहीं दिखेगा, इसीलिए मैं वापस जा रहा हूँ, शो हिडन फाइल्स करना है और इसके अंदर MiUI में जाना है, फिर गैलरी, गैलरी से क्लाउड, क्लाउड के बाद कैश में, कैश फोल्डर में जाना है। जितना भी है सबको आप सिलेक्ट ऑल करके डिलीट मार दीजिए और ट्रैश बिन में जाइए, जितना भी है सबको सिलेक्ट ऑल कीजिए और डिलीट मार दीजिए। होता क्या है ना, आप जितने भी आपके मोबाइल से कोई डेटा डिलीट करते हैं, कोई फ़ोटो या सॉन्ग वगैरह कुछ भी फाइल डिलीट करते हैं, तो वो अगर वो एक्चुअली कम्प्लीटली डिलीट नहीं होता, आपके मोबाइल से टोटली गायब नहीं हो जाता, ठीक है। उसका कुछ ना कुछ पार्ट जो है लॉग्स वगैरह ये सब स्टोर हो जाते हैं यहाँ पे इस गैलरी और क्लाउड के अंदर जो ट्रैश बिन और कैश मेमोरी में ये स्टोर हो जाते हैं। तो जब तक आप इसको मैनुअली नहीं हटाएंगे तो ये अपना टाइम खुद लेगा, मतलब इसका एक लिमिट डिफाइंड है, इतना लिमिट होने के बाद ये ऑटोमेटिकली इतने दिन के बाद ऑटोमेटिकली ये एक एक करके हट खुद से डिलीट करता रहता है। बट इतना टाइम आपके पास नहीं है, बहुत ज़्यादा मेमोरी स्टोर खा जाते हैं आपके internal memory, ठीक है। तो आपको ऐसे मैनुअली डिलीट करते रहना है। हो सकता है एवरी डे करना है तो बहुत बढ़िया, नहीं तो हर पाँच दिन में या एक हफ्ते में करते रहिए, आपको बड़े आराम से अच्छा खासा internal storage मिल जाएगा, मगर ये प्रोसेस मैनुअली करना पड़ेगा आपको, ठीक है। तो इससे आपको काफ़ी फ़ायदा हो जाएगा। ये आपको शायद बहुत ही कम जगह पे कोई बोलेगा करने के लिए, तो देखते रहिए, मतलब वही कि इसी ऐसे ही काम करते रहिए जो आपको स्टोरेज देता रहेगा, internal storage लगातार। और बस इतना ही। Thank you.